बिहार के दरभंगा रेलवे स्टेशन पर ट्रेन में आए पार्सल में हुए जोरदार धमाके को लेकर हाई लेवल जांच शुरू हो गई है। बताया जा रहा है कि ये पार्सल सिकंदराबाद से आया था। इस घटना के बाद रेलवे स्टेशन पर भगदड़ मच गई। हालांकि इस दौरान कोई भी हताहत नहीं हुआ। पार्सल में हुआ धमाका। जानकारी के मुताबिक सिकंदराबाद से ट्रेन में darbhanga station पर आए एक पार्सल में जोरदार धमाका हो गया। ये धमाका कपड़ों के एक बंडल में हुआ, जिससे कपड़े जल गए। खबर मिलते ही जी आर पी और आर पी एफ के जवान मौके पर पहुंचे। वहीं रेल डी वाई एस पी नवीन कुमार भी darbhanga station पर पहुंच गए। जब पार्सल को खोला गया तो उसमें कपड़े निकले जो धमाके की वजह से जल गए थे। उन कपड़ों के बीच एक शीशी मिली। रेलवे पुलिस को शक है कि इस शीशी में कुछ ऐसा केमिकल था जिससे धमाका हुआ। हाई लेवल जांच शुरू। मामले की गंभीरता को देखते हुए मिथिला प्रक्षेत्र के IG अजिताभ कुमार भी blast मामले की जांच करने पहुंचे। वहीं फॉरेंसिक की टीम दरभंगा पहुंची और प्लेटफॉर्म संख्या एक पर हुई blast स्थल का निरीक्षण करते हुए मौके पर मौजूद साक्ष्य को संग्रह किया। IG अजिताभ कुमार ने कहा कि धमाका भले ही लो डेंसिटी का था, लेकिन इसकी जांच सभी स्तर पर की जा रही है।
पाएंगे।
पूर्व में भी आतंकी मॉड्यूल रहा है मिथिला।
मैं जानता हूँ आपको, था पूर्व में रहा है दरभंगा में आतंकी, इसलिए इस ये blast बहुत छोटा सा है, कपड़े में आग लगी, छोटी सी शीशी है, वो नॉर्मल भी केमिकल हो सकती, कुछ और हो सकती है, लेकिन पूर्व में रहा है और ऐसे भी blast हो जाना ऐसा, जहां दरभंगा में पहले भी एक दो केसेज हुए हैं, इसीलिए हम लोगों ने इसे बहुत सीरियसली लिया हुआ है। यहाँ पर एफ एस एल की टीम आई गई है, ए टी एस की भी टीम आई होगी, यहाँ पर एस पी रेलवेज आए हुए थे, एस आर पी थे, मैं स्वयं यहाँ पर आया हूँ, यहाँ के एस एच ओ निकल गए हैं सिकंदराबाद, और जितनी सारी जांच है हम लोग हर एंगल पर इसको जांच कर रहे हैं।
लेकिन सर जो है नाम नहीं क्लियर होना, उसका पता नहीं है सही से, एक ही व्यक्ति लेना शक है ना कहीं ना कहीं।
देखिए, शक की बात कुछ है, शक की बात यह है कि जो यहाँ पर जिसको भेजा गया नाम अभी क्लियर नहीं है, वहाँ का नाम हो सकता है क्लियर हो क्योंकि यहाँ के पदाधिकारी वहाँ गए हुए हैं, वहाँ पहुंचकर वो अगर जो डिटेल भेजेंगे इससे हम और क्लियर हमें पिक्चर मिलेगा।
सुफियान नाम दिया गया सर, लेकिन कहीं ना कहीं सस्पेक्टेड है पूरा मामला।
सस्पेक्ट बिल्कुल, हम हर चीज़ को सस्पिशन के साथ ही देखते हैं, जब तक हर एंगल से सस्पिशन नहीं रूल आउट हो जाए हम इसको इसका जांच करते ही रहेंगे।
क्या सर जो लिक्विड मिला है वो माना जाए किसी विस्फोटक में मिलाने से इसका रेट बड़ा हो सकता था, इसके कारण ये ये ड्राई रन भी हो सकता है क्या?
ये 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 लिक उस उस शीश उस उस शीशी में भी कोई लिक्विड मिला नहीं, उस आग लग के खत्म हो चुका है, वो शीशी है, वो शीशी को कोर्ट के आदेश के साथ एफ एस एल भेजा जा रहा है और एफ एस एल की टीम वैसे भी उस पोटरी में आकर उन्होंने कुछ कलेक्शंस किए हैं, तो वो भी जांच करके बताएगी कि एक्चुअली उसमें था क्या।
पार्सल भेजने वाले की हो रही तलाश।
इस धमाके के बाद पुलिस ने पार्सल भेजने वाले का पता देखा, लेकिन धमाके की वजह से पता अधूरा ही पढ़ा जा रहा है, जिसके चलते उसे ढूंढने में दिक्कत आ रही है। पुलिस को उम्मीद है कि जल्द पार्सल भेजने वाले को खोज लिया जाएगा। दरभंगा से सुनील भारतीय की रिपोर्ट।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।